हेलो परिंदो, कैसे हो आप लोग? आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आप लोगों की पढ़ाई बहुत ही ज़्यादा अच्छी चल रही होगी। आप लोग मुझे जानते हैं, मेरा नाम है bioaman और आप लोग देख रहे हैं bioaman Point. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं मानव जीनोम परियोजना के बारे में, ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट के बारे में, ठीक है। तो जो मानव जीनोम परियोजना है इसमें आज हम लोग एक्सप्लेन से पढ़ेंगे, पूरा डिटेल से पढ़ेंगे, ठीक है, कैसे लिखते हैं, पूरा एक एक चीज़ को अच्छे से समझते हुए चलेंगे। तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो आप लोग इस वीडियो को पूरा देखना, क्योंकि मानव जीनोम परियोजना आपके बोर्ड एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अक्सर पूछी जाती है, ठीक है। इसमें कई डिटेल्स हैं, वो भी सारे पूछे जाते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन बनता है और ये क्वेश्चन लगातार एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यदि आप क्लास ट्वेल्थ में हैं और अभी तक क्लास ट्वेल्थ बायोलॉजी के वन शॉट वीडियो नहीं देखे हैं तो आप जाइए चैनल पर, और आप काफ़ी लेट हो चुके हैं, चैनल पर जाइए, क्लास ट्वेल्थ बायोलॉजी का वन शॉट वीडियो देखिए, क्योंकि वो वीडियो चैनल पर अपलोड है, ठीक है। और यदि आप क्लास ट्वेल्थ बायोलॉजी के ना सभी लेक्चर्स और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं देखे हो तो भैया प्लेलिस्ट है, प्लेलिस्ट की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दी गई है, ठीक है, आप लोग वहां पर जा करके देख सकते हैं। तो चलिए अब हम लोग चलते हैं अपनी स्क्रीन पर और वहीं पर पढ़ते हैं मानव जीनोम परियोजना के बारे में। तो हाँ, वीडियो को लाइक करके और चैनल को आप लोग जल्दी से ना सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि अधिकतर बच्चे ऐसे होते हैं जो सब्सक्राइब करते ही नहीं है, बस वीडियो को देख लेते हैं और चले जाते हैं, ठीक है। तो आप लोगों से विनम्र निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर दिया करो, ठीक है। चलिए अब स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, जैसा कि क्वेश्चन पूछा गया है कि ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट क्या है, क्या पूछा गया है, ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट क्या है, इसके उद्देश्यों को स्पष्ट कीजिए, यह परियोजना किस दिशा में कार्य कर रही है, ठीक है। यह भी पूछा जा रहा है कि यह जो परियोजना है वो किस दिशा में कार्य कर रही है, ठीक है। फिर मानव जीनोम प्रोजेक्ट पर टिप्पणी करिए, ठीक है। देख लो क्वेश्चन पूछा जाता है, है ना, ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो हम लोग इसका आंसर देख लेते हैं। आंसर क्या है, देखिए आंसर है ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट एक प्रकार की परियोजना थी। क्या थी ये, जो है हमारा human human genome project. Human genome project एक प्रकार की परियोजना है, ठीक है। इसमें क्या होता है, जीन राशि या फिर जीनोम, ठीक है। ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट के अंदर जीन और जीन राशि के द्वारा खिलवाड़ किया जाता है, जीनों के साथ क्या किया जाता है, खेला जाता है, ठीक है, छेड़छाड़ की जाती है। देखिए इसमें लिखिए, देखिए कि जीन राशि या जीनोम संतान को अपने जनकों से जो गुणसूत्र प्राप्त होते हैं, आपको पता है कि जो संतान होते हैं उनको क्या होता है, उनको अपने जनकों से गुणसूत्र प्राप्त होते हैं, उनको अपने जनकों से क्रोमोसोम प्राप्त होते हैं, उनसे सबसे महत्वपूर्ण भाग डीएनए का होता है, ठीक है।
जो मेरे को या जो आपको गुणसूत्र प्राप्त हुए हैं, जो आपको क्रोमोसोम प्राप्त हुए हैं, वो आपको आपके जनक जनक से प्राप्त हुए हैं। उसमें उस गुणसूत्र में महत्वपूर्ण भाग डीएनए का, क्योंकि हमने आपको बताया है, क्या बताया है कि जो गुणसूत्र होता है, गुणसूत्र का एक छोटा सा भाग जब कट करके निकालोगे तो वो भाग होगा डीएनए, ठीक है, डीएनए होता है। आगे पढ़ो, डीएनए अणु कुछ प्रोटीन की सहायता से पराकुंडलित होकर अधिक संघनित गुणसूत्र बनाते हैं, ठीक है। ये जो डीएनए अणु कैसे होते हैं, डीएनए अणु होते हैं ऐसे, ठीक है, फैले होले, ठीक है। लेकिन डीएनए अणु कुछ प्रोटीन से संघनित हो जाते हैं और वो संघनित होकर के क्या बनाते हैं, वो संघनित होकर के, ये देखो ये तीनों डीएनए अणु हैं। अब ये डीएनए अणु संघनित होकर के एक ऐसी स्ट्रक्चर बना लेते हैं, ठीक है, ठीक है। ये क्या थे, ये थे हमारे डीएनए अणु, लेकिन अब ये क्या है, ये है हमारे क्रोमोसोम, ठीक है, क्लियर है। आगे चलें, देखिए मानव जीनोम परियोजना की प्रथम सोच संभवतः फ्रांस के जीन डॉसेट, ठीक है, कब जो मानव जीनोम परियोजना थी इसकी जो प्रथम सोच थी वो किसकी थी, जीन डॉसेट, फ्रांस के जीन डॉसेट, ठीक है, जो कि 1983 में, ठीक है, 1983 में की है, ठीक है। वे प्रारंभ में मानव ल्यूकोसाइट एंटीजन, ठीक है, जिसको हम लोग एच एल ए एस बोलते हैं, एच लास बोलते हैं, ठीक है। एच लास क्या होता है, ह्यूमन ल्यूकोसाइट एंटीजन सिस्टम पर कार्य कर रहे थे, ठीक है। जो जीन डॉसेट थे वो उन्नीस सौ तिरासी में एल ए एस पर कार्य कर रहे थे, एच एल ए एस पर कार्य कर रहे थे, ठीक है, जिससे उन्हें मुख्यतः अंग प्रत्यारोपण, आर्गन ट्रांसप्लांट के कार्य करने में सहायता मिल सकी, ठीक है। इस पे कार्य कर रहे थे, लेकिन इन्हें मुख्यतः आर्गन ट्रांसप्लांट पर कार्य करने की इनको सहायता मिल गई। अब देखो, यह कार्य जीव विज्ञान के क्षेत्र में नए क्षेत्र जैव सूचना विज्ञान, जिसको हम लोग बोलते हैं बायो इंफॉर्मेटिक्स, ठीक है, क्या बोलते हैं, जैव सूचना विज्ञान यानी कि बायो इंफॉर्मेटिव्स, इंफॉर्मेटिक्स के तेजी से विकसित होने से हो सका, ठीक है। जैव सूचना थी उसको तेजी से विकसित होने पर ये सारी चीजें हो सकी, ठीक है। फिर आगे देखिए, आगे है कि मानव जीनोम परियोजना के अंतर्गत विश्व की कई प्रयोगशालाएं कार्यरत हैं, ठीक है। मानव जीनोम परियोजना के अंतर्गत, ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट के अंतर्गत विश्व भर में, क्योंकि ये जीनोम जो परियोजना शुरू हुई थी, मानव जीनोम प्रोजेक्ट जो शुरू हुआ था, ये एक प्रकार का ना प्रोजेक्ट है, ठीक है, और ये प्रोजेक्ट पूरे विश्व भर में चलाया गया था, वर्ल्ड में पूरे इसको ऑर्गेनाइज किया गया था, पूरे वर्ल्ड में इस प्रोजेक्ट को चलाया गया था, ठीक है। तो मानव जीनोम परियोजना एक अंतरराष्ट्रीय परियोजना है, ठीक है, मैंने बताया ना, ये एक इंटरनेशनल प्रोजेक्ट है। कौन सा प्रोजेक्ट है? इंटरनेशनल प्रोजेक्ट है, ये एक इंटरनेशनल अंतर्राष्ट्रीय परियोजना है, इसलिए इसे महापरियोजना या फिर मेगा प्रोजेक्ट कहते हैं, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं? इसको मेगा प्रोजेक्ट बोलते हैं, यानी कि ये महापरियोजना है, ठीक है। क्या बोलते हैं इसको? मेगा प्रोजेक्ट बोलते हैं। याद रखना सब चीजों को, ठीक है। वैज्ञानिक का नाम। मानव जीनोम परियोजना के लक्ष्य, इसके कुछ लक्ष्य थे, ठीक है। इस परियोजना के प्रमुख लक्ष्य एवं उनके उद्देश्य निम्नलिखित हैं, ठीक है। अब उनके उद्देश्य पढ़ेंगे कि मानव जीनोम परियोजना का उद्देश्य क्या था, ठीक है। चलिए पहला उद्देश्य देख लीजिए, समझने का प्रयास करते हैं और आप लोग इसको याद करते हुए चलिएगा, ठीक है। चलिए मानव जीनोम, देखिए ये जो मानव जीनोम है ना, ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट, इसको मैंने आपको पढ़ाया है, ठीक है। जब मैं आपको वंशागति का आणविक आधार पढ़ा रहा था, ठीक है, क्या पढ़ा रहा था? वंशागति का आणविक आधार, तो वहां पर मैंने आपको पढ़ाया है, वहां पर मैंने आपको समझाया है, ठीक है, मानव जीनोम परियोजना के बारे में। और समझाया नहीं, बहुत अच्छे तरीके से वहां पर मैंने आपको समझाया है, है ना। तो चलो अब आप लोग को तो समझे होंगे जो बच्चे फुल लेक्चर वीडियोस देखे हैं, ठीक है। इसके बाद आप वन शॉट वीडियो जो जो देखे हैं उनको तो कंफर्म ही होगा, ठीक है। अब आप लोग पूरा लेक्चर देख रहे हो, इसका मतलब आपको कंफर्म नहीं है, ठीक है। तो आपको शुरू से समझनी पड़ेंगी चीज़ें, ठीक है। तो मेरी एक एक बात पर आपको फोकस करना होगा, ठीक है। मानव जीनोम के संपूर्ण रूप से मानचित्रण, ठीक है, मैपिंग बोलते हैं, डीएनए मैपिंग, ठीक है। मानव जीनोम के संपूर्ण रूप से मानचित्रण तथा अनुक्रमीकरण, जिसको बोलते हैं सीक्वेंसिंग। मैंने बताया था डीएनए के अंदर डीएनए मैपिंग होती है, डीएनए के अंदर डीएनए का सीक्वेंस होता है, ठीक है, सीक्वेंस होता है, ठीक है। अनुक्रमीकरण करने में लगभग इसमें क्या बताया गया, इसमें कि डीएनए की मैपिंग और सीक्वेंसिंग करने में लगभग तीन बिलियन अर्थात तीन गुणे दस की पावर नाइन नाइट्रोजनी क्षारक युग्मों के अनुक्रमों का निर्धारण तथा इसकी जानकारी से अनुवांशिकी के द्वारा मानव स्वास्थ्य में योगदान ही महत्वपूर्ण परियोजना का परम लक्ष्य है, ठीक है। जो तीन मिलियन, तीन सॉरी तीन बिलियन, तीन गुणे दस की पावर नौ जो नाइट्रोजनी समक्षार है ना, उनका अध्ययन करना ही मेन इसका मानव जीनोम परियोजना का लक्ष्य है, ठीक है, परम लक्ष्य है, ठीक है, ओके। चलिए सेकंड नंबर आइए। ऐसी भी भावनाएं हैं कि मनुष्य में पाए जाने वाले अद्भुत जीन, क्या बोलते हैं कि मनुष्य में पाए जाने वाले अद्भुत जीन, जिनको बोलते हैं नोवल जीन, अद्भुत जीन, व उनके कार्य का पता चल सकेगा, ठीक है, अद्भुत जीन व उनके कार्य का पता चल सकेगा, जिसके फलस्वरूप मनुष्य में अनुवांशिकी अनियमितताओं के विकास में एकाधिक जानकारी उपलब्ध हो सकेगी, ठीक है। यानी कि डीएनए नाइट्रोजनी समक्षारों को पढ़ना है, जो जो भी दिक्कत होगी उसको हम फ्यूचर में सिक्योर कर सकेंगे, क्योर कर सकेंगे। तीसरा नंबर देखिए, आनुवांशिक संलग्न मानचित्रण द्वारा आनुवांशिक अनियमितताओं से उत्पन्न रोगों की जानकारी हो सकेगी। यानी कि जो आनुवांशिक जानकारी, आनुवांशिक जानकारी आपको पता है जो जेनेटिकल डिजीज होती हैं वो कहाँ पर होती हैं, वो डीएनए के अंदर लिखी रहती हैं, है ना। जो आपको पता है, जो आपको आनुवांशिक बीमारी होती है ना, जेनेटिक, जेनेटिक डिजीज, वो क्या होती है, वो डीएनए के खंडों के अंदर लिखा रहता है, ठीक है। तो मानव जीनोम परियोजना में क्या किया गया कि इसी नाइट्रोजनी अनुक्रमों को समझा गया, ठीक है। उनके अनुक्रमों को समझने के बाद क्या होगा कि जो अनुवांशिक बीमारी है ना, अनुवांशिक अनियमितताओं से जो रोग हो रहे हैं उनसे उनको छुटकारा मिल सकेगा, ठीक है। ये चीज, ये थी मेगा प्रोजेक्ट, है ना, मेगा प्रोजेक्ट, समझ रहे हो आप लोग। फिर आइए चौथा नंबर देखिए क्या बोलता है। हम्म, चौथा नंबर बोलता है विभिन्न रोगों, स्वप्रतिरक्षा या, या जो इम्यूनिटी है आपकी, ठीक है, विभिन्न रोगों, स्वप्रतिरक्षा, इम्यूनिटी तथा मानसिक रोगों के विषय में परपोषी के अनुवांशिक योगदान का अध्ययन संभव हो सकेगा, ठीक है। जो जिनको जिनको ये सारी चीज़ें दिक्कत है ना, ए, मानव जीनोम परियोजना के बाद वो सभी चीज़ें संभव हो सकेंगी, ठीक है। आइए पांचवा नंबर कि अनेक जीवों के जीनोम, क्या बोलता है कि अनेक जीवों के जीनोम चित्रण, जो अनेक जीव हैं, अलग-अलग जो जीव हैं उनके जीनोम चित्रण करके इनके द्वारा मानव के जीनोम चित्रण को लगाने, लगा, लगने वाले समय का ज्ञान हो सकेगा, ठीक है। यानी कि मानव का जी, जो जीनोम चित्रण है उसको लगाया जाएगा और अनेक मनुष्यों, अनेक जो जीवों हैं ना उनका भी जीनोम चित्रण लगाया जाएगा। फिर ये देखा जाएगा कि इनमें भेद क्या है, ठीक है, इनके अंदर जो, इनके अंदर के बीच का समय का कितना गैप है वो देख सकेंगे, ठीक है। छह नंबर देखिए, विभिन्न जातियों के विकास के संबंध में जानकारी प्राप्त की जा सकती है तथा समजात क्रमों में, क्या बोलता है कि समजात क्रमों में उच्च संरक्षित जीनों की पहचान की जा सकेगी, ठीक है। समजात क्रमों में क्या हो गया, उच्च संरक्षित जीनों की पहचान की जा सकेगी। सातवां नंबर आइए, सातवां नंबर बोलता है गुणसूत्रों में उपस्थित जीन, क्या होता है, गुणसूत्रों में उपस्थित जीन की क्रमों का पता लगाना। गुणसूत्रों में, समझ रहे हो ना, क्रोमोसोम, आपको बता दूं फिर से एक बार ये डायग्राम, क्रोमोसोम के अंदर होता है डीएनए और डीएनए का एक खंड होता है जीन, ठीक है। ये है सी, ये है डी और ये है जी, सी डी जी, ये क्या उसका फार्मूला बता दिए भैया, सी का मतलब क्रोमोसोम, डी का मतलब डीएनए, जी का मतलब जीन, ठीक है। गुणसूत्रों में उपस्थित जीनों, जीनों के क्रमों का पता लगाना मानव जीनोम परियोजना का मुख्य उद्देश्य था, जिससे उनकी संरचना, कार्य तथा संबंधों के विषय में जानकारी प्राप्त की जा सके, ठीक है। आठवां नंबर है समस्त जानकारी को आंकड़े के रूप में संग्रहित करना। जो मानव जीनोम परियोजना में जो जीन है कैसे फंक्शन करते हैं, कैसे वर्क करते हैं, इनकी जो जानकारी है, इनकी जो नॉलेज है, उनको आंकड़े के रूप में क्या करना, संग्रहित कर लेना तथा आंकड़े के विश्लेषण हेतु नई तकनीक का सुधार करना, ठीक ना। जैसे जब आंकड़ों का विश्लेषण होता है तो नई तकनीक में सुधार किया जा सके, ठीक है। नवा नंबर देखिए, योजना द्वारा उठने वाले नैतिक व कानूनी मुद्दे, ठीक है। क्या होता है कि योजना द्वारा, मानव जीनोम परियोजना द्वारा उठाने वाले, उठने वाले नैतिक व कानूनी सामाजिक मुद्दे के बारे में विचार करना, ये भी क्या था, मानव जीनोम परियोजना का मुख्य उद्देश्य था, ठीक है। चलिए यहाँ तक क्लियर हो गया आपका, यहाँ तक आई होप आप लोग को बहुत अच्छे तरीके से समझ आ रहा होगा। अब देख लीजिए, वहां पे आपने डीएनए मैपिंग के बारे में देखना, डीएनए सीक्वेंसिंग के बारे में देखा, तो यहाँ पर देख लो आप लोग कि इसकी कार्य प्रणाली क्या है, ये कैसे फंक्शन करता है, यानी कि जो ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट है, है ना, ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट है, वो कैसे फंक्शन करता है, है ना, आपसे पूछ लेता है ये, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यदि आप लोग को मेरे से बात करनी है तो आप सभी लोग मेरे से इंस्टाग्राम में बातें कर सकते हो, ठीक है। इंस्टाग्राम मैसेज कर दोगे, वहाँ पर मेरा पर्सनल नंबर भी शेयर कर रखा है, व्हाट्सअप नंबर, आप लोग आकर के मेरे से बात कर सकते हैं, ठीक है। कभी बच्चे ज़िंदगी में कितना भी परेशान वरेशान हो जाना ना, बात कर लेना मेरे से, ठीक है। और देखो हमारा एक सेकंड चैनल है और उस चैनल का नाम है bioaman मोटिवेशन, तो आप लोग उस चैनल पर जा करके मोटिवेशनल वीडियोस को जरूर से जरूर देखना, ठीक है। चलिए कार्यप्रणाली देख लेते हैं, फंक्शनल सिस्टम क्या होता है। संपूर्ण परियोजना को तीन भागों में मुख्य विभक्त किया गया है, पहला, दूसरा, तीसरा। पहला है डीएनए चित्रण, जिसको बोलते हैं एक्सप्रेड अनुक्रम टैग्स, दूसरे को बोलते हैं डीएनए अनुक्रम टिप्पण, और चौ-, तीसरे को बोलते हैं डीएनए का क्रियात्मक विश्लेषण, ठीक है। क्या है, एक्सप्रेस्ड सीक्वेंस टैग्स होते हैं, ठीक है, डीएनए सीक्वेंस इनोवेशन होते हैं, और फंक्शनल एनालिसिस ऑफ डीएनए होता है, ठीक है। यहाँ पे देख लो इनकी कार्य की दिशा क्या होती है, डायरेक्शन क्या होती है, दिशा क्या होती है। ये तीन चीजें अगर आप लोग बोर्ड एग्जाम में लिख दोगे ना, इन तीन चीजों को मेरे साथ याद करो, चलो जल्दी याद करो, अभी याद करना है। और अगर आप लोग इनको अपने बोर्ड में लिख दोगे ना, बोर्ड एग्जाम में जब आप इनको अपने कॉपी में लिखोगे ना, तो भैया जो कॉपी चेक करने वाला व्यक्ति होगा ना, एग्जामिनर, बोलेगा वाह इट इज सो इंटेलिजेंट, कहाँ से पढ़ के आया है भैया ये, बहुत अच्छा पढ़ रखा है लड़के ने, ठीक है। वो आपको तुरंत सटाक से बहुत अच्छे नंबर दे देगा, है ना। तो आप लोग खुश होके बताना सभी को कि मैंने बायोलॉजी bioaman से पढ़ी है। कहाँ से पढ़ी है? bioaman से, ठीक है। चलिए कार्य की दिशा क्या है, जीनोम संरचनाओं की सग्रम जानकारी से व्यक्तिपरक चिकित्सक, ठीक है, शुद्ध हिंदी है, ठीक है, कि एक सुनहरे युग का सूत्रपात, सूत्रपात हो गया लगता है, जिसमें प्रसव पूर्व या जन्म के साथ ही प्रत्येक की जीन कुंडलित ज्ञात होती है, ठीक है, ज्ञात होगी, ये हमें पता है। और रोग निरोधक उपचारों का मार्ग प्रशस्त हो सकेगा। मैंने भी बताया कि जो बच्चा पैदा होता है उसको अनुवांशिक बीमारी है या फिर उसको जेनेटिक डिजीज है, तो उसके बारे में यहाँ पे प्रशस्त हो सकेगा, ठीक है। अब व्यक्ति विशेष को 450 साइटोक्रोम आइसोजाइम की उपस्थिति और दक्षता के आकलन के बाद आकलन के बाद उसके अनुसार औषधि दी जा सकेगी। यानी कि जीनों को देख लिया जाएगा, जीनों को पढ़ लिया जाएगा और जीनों को पढ़ने के बाद देख लिया जाएगा भैया इसको किस प्रकार की औषधि दें, ठीक है। जैसे आज हम लोग खून टेस्ट करते हैं, आगे चल के फ्यूचर में हम लोग क्या करेंगे, फ्यूचर में हम लोग जीन को देखेंगे, जीन का सीक्वेंस क्या बिगड़ रहा है, क्या बीमारी है, फिर उसी हिसाब से उसको मेडिसिन हम लोग देंगे, उसी हिसाब से हम लोग उसको मेडिसिन प्रेफर करेंगे, ठीक है, ये बताया जा रहा है। अब देखो, रोग बचाव की औषधि पर अनुसंधान के लिए मानव की अनेक जीन जातियां व्याधियां का एक ब्यौरा इंटरनेट पर online Mendelian inheritance in man पर भी उपलब्ध है, ठीक है। इनका ब्यौरा, ये सबसे बहुत इंपॉर्टेंट बात है, इसको मैं जूम इन किए दे रहा हूं, ठीक है। ये देखो, ये छोटी सी लाइन ना बहुत कुछ बोल गई कि जीन जनित व्याधियां, जो इसमें व्याधियां हैं, दिक्कतें हैं, ठीक है, व्याधियों का ब्यौरा इंटरनेट पर online Mendelian inheritance in man, ठीक है, क्या है, online Mendelian inheritance in man पर उपलब्ध है, ठीक है, वहां पर इसको लिखा गया है, ठीक है। फिर देखो यहाँ पे लिखा रखा है अठारह हजार प्रविष्टियां विभिन्न जीन जनित रोग विकारों पर देखी जा सकती हैं, ठीक है। फ्यूचर में आप लोग डॉक्टर बनोगे ना, बहुत अच्छा कुछ करोगे बच्चे, जिंदगी में डॉक्टर बनना यार, सब कुछ सब कुछ होगा तुम्हारे पास। अब देखो, अधिक से अधिक मानव के जीनोम की जानकारी प्राप्त करने का प्रयास विश्व के कई देशों में आरंभ हो चुके हैं, ठीक है। मानव के जीनोम को प्राप्त करने का जो प्रयास है वो विश्व में कई देशों में आरंभ हो चुका है। चीन ने इस दिशा में एशिया में बाजी ही मार ली है, ठीक है। चीन ने क्या हुआ, चीन ने, चीन मतलब हर चीज में आगे है भैया, देख लो यहाँ पर भी आगे है, है ना। जेनेटिक्स जो जीन को पढ़ता है, अभी तो देखो चीन में तो कोरोना बनाया है ना। चीन ने क्या है, बाजी मार ली है, जहां तैझाऊ शहर के तैझाऊ शहर के दस हजार लोगों के जीनोम का नमूना, दस हजार लोगों के, गिन लो एक बार, मैं गलत तो नहीं पढ़ रहा हूँ, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार, ओ माय गॉड शिट, दस हजार लोगों के जीनोम का नमूना जिसको बोलते हैं जेनेटिक डाटा बैंक में डाला जा चुका है। इनके जो जीनोम का नमूना है वो जेनेटिक डाटा बैंक के अंदर क्या हुआ, डाला जा चुका है। और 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 लक्ष्य न्यूनतम पांच लाख लोगों का है। टारगेट देखो, है ना। पागलों का टारगेट देखो छोटा छोटा रहता है सब, है ना। चाइनीज साला छोटा छोटा चाइनीज, इंडिया का जो गांव के गा-, गांव का जो लड़का है ना उसको घुमा घुमा के मारे, खूब पिटाई करे उसकी, है ना। लेकिन उनका छोटा टारगेट कितना बड़ा है, इसलिए आप लोग को बता रहा हूँ हमेशा अपना टारगेट ना बड़ा करना, ठीक है। फिर आओ, विगत सितंबर माह में क्या बोला जाता है कि विगत सितंबर माह में अपने देश में लखनऊ में, अरे गजब यार, उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में इसी तरह का प्रयास प्रारंभ किया गया है, जहां एक डीएनए बैंक की स्थापना की गई है। ये आपका एक क्वेश्चन है, पूछ सकता है कि भारत में कहां पर अभी हाल ही में एक डीएनए बैंक की स्थापना की गई है, तो आप उसका जवाब दोगे वो कहां है, वो है लखनऊ के अंदर, ठीक है। चलिए अब देखते हैं, बस क्लियर है, यानी कि अब आपका टॉपिक हमारा यहीं पर था। आज हम लोग डीएनए सॉरी manav genome pariyojana को समझ चुके हैं, अच्छे तरीके से पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो फाइनली अब यहीं पर वीडियो खत्म होता है। तो आप लोग को वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लोग class 12th biology के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चैनल पर और भी अपलोड हैं, वहां पर जा करके आप लोग देख लेना, ठीक है। काफ़ी बच्चों की डिमांड है कि सर class 12th biology के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवा दीजिए, मैं सभी करवाऊंगा, सभी का वन शॉट दूंगा, आप लोग को बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाऊंगा, आप लोग, आप लोगों को भी मेरा साथ देना है, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब करना है, अपने दोस्तों के पास शेयर करना है, और जो हमारा एक चैनल है उस चैनल का नाम है bioaman मोटिवेशन, उस चैनल पर भी आप लोग को सपोर्ट करना है, उस चैनल पर भी जा करके मोटिवेशनल वीडियोस को देखना है, ठीक है। तो चलिए फाइनली आज का वीडियो यहीं पर ख़त्म होता है। पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए। Wish you all the best, thank you.